1991 संसद में पास हुआ है, तो क्या धारा 370, सीएए, एनआरसी ये कल्लू मियाँ की दुकान पर पास हुआ था? ये भी तो संसद में पास हुआ। तो मीठा मीठा गप और कड़वा कड़वा थू संसद में पास हुए सारे कानूनों को तुम्हें स्वीकार करना पड़ेगा। कृषि कानून भी उसी संसद में पास हुआ था जो तुम हरी टोपी हरी चादर वालों तुम बैठ करके धरने प्रदर्शन में बैकडोर से पूरा सहयोग कर रहे थे। हर जगह ये भीम मीम की नारेबाजी करा के देश को तोड़ने की जो साजिशों में लगे थे, ऐसा नहीं है कि संत आपको पहचानता नहीं है। ये जकात के पैसे खाने वाले और दूसरों के मंदिर तोड़ने वाले कब से फव्वारा बनाने लगे। और अगर आपने इस चित्र को देखा होगा तो ऊपर बाकी सब काला है, काला है, धुंधला है, बाकी चारों तरफ गंदगी है परिसर में, और पूरे परिसर में नए नया चूना किया गया है। इसके अलावा जब सब काला है तो ऊपर का इतना सफेदी की चमकार दो ईंटों की मोटी कैसी दिख रही है? तो ये जबरिया फव्वारा बनाने का, फर्जी सबूत गढ़ने का, और ये आरोप हम नहीं, 1935 के दिन Mohammad versus British government of India के मुकदमे में जज ने कहा है कि ये फर्जी सबूत करते हैं, गलत व्याख्या करते हैं। और इसी तरीके से इन्होंने उस दिन जुमे की नमाज के दिन 5000 मुसलमानों को जुटा करके, सर्वे रोक करके, और अंदर व्हाइट सीमेंट 2 से 3 घंटे के अंदर सूख जाता है, पानी का असर नहीं होता, तो ये फट गया। तो दूसरी बात, अगर फव्वारा है तो फव्वारे में पानी कहाँ से जाता था? कितना पुराना फव्वारा है? तो कह रहे हैं 50 साल पुराना है। अरे 50 साल में तुम एक फव्वारे को ठीक नहीं करा सके तो तुम बाकी को क्या ठीक कराओगे? ये इस तरीके की झूठी कवायद। फव्वारा है तो उसमें पानी कहाँ से आता है, कहाँ जाता है, और बगैर मोटर के औरंगजेब के बाप ने कौन सी टेक्नोलॉजी पैदा कर ली थी फव्वारा चलाने की? और ये दुनिया का पहला फव्वारा है जो जल स्तर से 2 फीट नीचे है। सभी फव्वारे जल स्तर से 3 फीट 4 फीट ऊपर होते हैं, ये 2 फीट नीचे है। तो इस तरीके के झूठ और मक्कारी के बयानों पर बहुत ध्यान नहीं दिया जाना चाहिए। अखिल भारतीय संत समिति सनातन हिंदू धर्म के ये 127 संप्रदाय का सर्वोच्च निकाय है। हम निर्णय लेने में थोड़ा देर करते हैं सारी परिस्थितियों को देख करके। अभी तक ये माना जा रहा था कि यह मुकदमा है, चल रहा है, न्यायालय में इसका फैसला होगा तो ज़्यादा ठीक होगा। लेकिन जो कल All India Muslim Personal Law Board ने भाषा इस्तेमाल की है, ये गुंडागर्दी है।
न्याय व्यवस्था को धमकी है। इस पत्र में लिखा है कि अन्य अल्पसंख्यकों के साथ मिलकर के, कहना क्या चाहते हो? खालिस्तानियों के साथ मिलकर के, राष्ट्र विरोधी तत्वों के, नक्सलियों के साथ मिलकर के सरकार पे दबाव बनाओगे, और जब सरकार पे दबाव बनाओगे तो इस देश का मूल बहुसंख्यक समाज क्या शांत बैठा रहेगा और तुम्हारी गुंडागर्दी को देखेगा? और तुम जो बार बार हमें समझा रहे हो कि स्पेशल worship प्रोविजन एक्ट 1991 संसद में पास हुआ है, तो क्या धारा 370 सीएए एनआरसी ये कल्लू मियाँ की दुकान पर पास हुआ था? ये भी तो संसद में पास हुआ। तो मीठा मीठा गप और कड़वा कड़वा थू संसद में पास हुए सारे कानूनों को तुम्हें स्वीकार करना पड़ेगा। कृषि कानून भी उसी संसद में पास हुआ था जो तुम हरी टोपी हरी चादर वालों तुम बैठ करके धरने प्रदर्शन में बैकडोर से पूरा सहयोग कर रहे थे। हर जगह ये भीम मीम की नारेबाजी करा के देश को तोड़ने की जो साजिशों में लगे थे, ऐसा नहीं है कि संत आपको पहचानता नहीं है, आपके असल शकल से वाकिफ नहीं। आप वही हो ना कि जो हिंदुस्तान के विभाजन के लिए वोटिंग में यूपी बिहार के 100 परसेंट मुसलमानों ने पाकिस्तान बनाने के लिए वोट किया और गए नहीं। तुम वही हो ना, तुम्हारे असल चेहरे को हम पहचानते हैं। इसलिए ये गीदड़ भभकी और धमकी देना बंद करो।
ये क्या इनको कह, क्या चेतावनी दे रहे हैं कि आप ये निकल जाए इससे मामले से इंतजामिया कमेटी लड़
हम इतना ही कहेंगे, न्यायालय में जो फैसला होता है उसे देश को स्वीकार करना चाहिए। इनके पक्ष में फैसला नहीं है तो ये कहेंगे 91 का उल्लंघन हो रहा है। जिला कोर्ट अनुकूल नहीं है तो हाई कोर्ट में भी गए, सुप्रीम कोर्ट में भी गए। जब कहीं से स्टे नहीं मिला तो इनके प्रवक्ता सुप्रीम कोर्ट के जजों को गालियां देते। तो देश की प्रत्येक व्यवस्था जो इनके अनुकूल नहीं है उसको गाली देने से अगर ये बाज नहीं आएंगे तो ऐसा नहीं है कि हम मूक दर्शक की भूमिका में रहेंगे। अभी 11-12 जून को हरिद्वार में विश्व हिंदू परिषद के केंद्रीय मार्गदर्शक मंडल की बैठक में भी हम निर्णय लेंगे और 25-26 जून को हरियाणा के पाटौदी में देश का शीर्ष संत समाज बैठने वाला है। हम भी तेल और तेल की धार देख रहे हैं।
ओवैसी जी भी कल से चुनौती दे रहे हैं कि ये जो मामला पूरा इलीगल ही है, सुप्रीम कोर्ट देखे इसे, सुप्रीम कोर्ट देखे।
मुझे तो इसके बैरिस्टरी की डिग्री पर ही शक है। ओवैसी मियाँ के दोनों भाइयों के पढ़ाई लिखाई पर ही संदेह है और जितनी ये चुनौती दे रहे हैं, मैं कहूँगा ओवैसी मियाँ काला कोट डाल लो और you Allahabad high court में अथवा सुप्रीम कोर्ट में इसी इंतजामिया कमेटी के पक्ष में एज ए वकील खड़े होकर बहस कर लो, तुम्हें अपनी औकात पता चल जाएगी। मीडिया ट्रायल तुम आओगे तो हम भी मीडिया ट्रायल में आएंगे, और कोर्ट में तो कोर्ट के अंदर तुम तो वकील हो, तुम्हें अधिकार भी है, अपने वो सलमान मियाँ से लेकर के मौलाना कपिल सिब्बल तक को उतार लो। और राम जन्मभूमि के केस में भी उतरे थे, इसमें भी इनको सबको जिनके बाप दादे तलवार के डर से सलवार पहन लिए थे, उन सब सलवार वालों को उतार लो, कोर्ट में निर्णय होने दो। सड़कों पे आओगे तो हम भी सड़क पर निपटने में सक्षम हैं, क्योंकि हमको भी अपने माँ बहनों के प्रतिष्ठा की रक्षा करनी है, देश को दंगा मुक्त रखना है।